जय माता दी मित्रों, KhushJivan के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवरात्रि में आठवें दिन किस देवी की पूजा की जाती है और कैसे की जाती है। तो चैत्र और शारदीय नवरात्रि में आठवें दिन माँ महागौरी की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में मान्यता है कि नवरात्रि के आठवें दिन देवी महागौरी की उपासना करने से हर मनोकामना पूर्ण हो जाती है। आगे आपको बता दें कि महागौरी कौन है। चैत्र और शारदीय नवरात्रि के आठवें दिन दुर्गा जी की आठवीं शक्ति देवी माँ गौरी की पूजा की जाती है। इसे महा अष्टमी और दुर्गाष्टमी के नाम से भी जाना जाता है। महागौरी का नाम महागौरी इसलिए कहलाता है, महा का मतलब महान और गौरी का मतलब गोरी, तो दोनों चीज़ों से मिलकर बना है महागौरी। महागौरी देवी का रंग गोरा होने के कारण ही इन्हें महागौरी कहा जाता है। महागौरी स्नेहमय, करुणामय, शांति और मृदुल स्वभाव वाली देवी है। चार भुजाओं वाली महागौरी देवी डमरू और त्रिशूल धारण करती है। देवी माँ महागौरी का वाहन बैल है। माँ बैल की सवारी करती है। हिंदू धर्म के अनुसार माँ गौरी की पूजा करने से हर मनोकामना पूर्ण होती है। आगे बात करते हैं महागौरी की पूजा कैसे करें। महागौरी की पूजा की शुरुआत आप इस प्रकार कर सकते हैं। सबसे पहले सुबह उठकर स्नान करें। स्नान करने के बाद सफ़ेद या जामुनी वस्त्र धारण करें, क्योंकि माँ को ये रंग बहुत ही प्यारा है। वस्त्र धारण करने के बाद कलश की पूजा कर माता महागौरी को नमन करें। महागौरी को कुमकुम, मोली, अक्षत अर्पित करें। इसके बाद नारियल का भोग लगाएं और फिर जल अर्पित करें। देवी माँ के मंत्रों का जाप करें। माँ महागौरी को मोगरे के फूल अर्पण करें। माँ महागौरी के सामने घी का दीपक जलाएं। माँ महागौरी की आरती के बाद फिर नौ कन्याओं को नौ कन्याओं का पूजन कर उन्हें भोजन कराएं और कन्याओं को लाल चुनरी उड़ाएं। माँ महागौरी की विधि विधान से पूजा करने से धन धन्य और घर में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। अंत में बात करते हैं कि माँ महागौरी का शुभ रंग कौन सा है और किसका उनको भोग लगाएं। माँ महागौरी को सफ़ेद या जामुन रंग का कलर बहुत ही पसंद है, अतः माँ की पूजा करते समय सफ़ेद या जामुनी रंग के कपड़े पहने। माँ महागौरी को नारियल का भोग लगाएं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको लाइक करें और अधिक से अधिक इसको शेयर करें। और रोज़ का राशिफल अगर अपने फ़ोन में देखना चाहते हैं तो हमारी KhushJivan की राशिफल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं रोज़ का राशिफल अपने फ़ोन पे। थैंक यू, धन्यवाद। खुश रहें और सुरक्षित रहें।